नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बड़ी खबर एक बार फिर से वरिष्ठ पत्रकार Rajdeep Sardesai India Today में वापसी कर रहे हैं, जिसको लेकर अब लोग लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं। आपको बता दें, Rajdeep सरदेसाई के द्वारा जिस तरीके से Twitter के माध्यम से झूठ फैलाने का काम किया गया है, उसका ही नतीजा है कि India Today ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया था। लेकिन एक बार फिर से खबरें ऐसी सामने आ रही हैं कि दरअसल Rajdeep सरदेसाई India Today में वापसी करने जा रहे हैं, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर लोगों के अलग-अलग रिएक्शंस देखने को मिल रहे हैं। हैशटैग अरुण पुरी शेख Rajdeep ये ट्रेंड कर रहा है। जाहिर तौर पर India Today के फाउंडर अरुण पुरी से लगातार अब लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर ऐसे झूठे पत्रकार को एक बार फिर से India Today में क्यों री एंट्री मिल रही है। इसको लेकर लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं, क्योंकि Delhi हिंसा को लेकर जिस तरीके से Rajdeep सरदेसाई ने झूठे ट्वीट किए, उसका नतीजा रहा कि इतने बड़े पैमाने पर Delhi में हिंसा भड़की। उनके द्वारा साफ तौर पर Delhi हिंसा को लेकर जो ट्वीट किया गया था नवनीत की मौत को लेकर कि उसकी जो मौत हुई है वो पुलिस की गोली लगने की वजह से हुई है, लेकिन अपने इस ट्वीट को कुछ ही देर के बाद उन्होंने डिलीट भी कर दिया और सच्चाई क्या थी इसको लेकर भी उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने साफ तौर पर लिखा कि दरअसल बैरिकेड तोड़ने की वजह से, ट्रैक्टर पलटने की वजह से नवनीत की जान गई है, बल्कि पुलिस की गोली में उसकी जान नहीं गई, गई है। तो इस तरीके से उन्होंने झूठ फैलाने का काम न सिर्फ Twitter के माध्यम से किया, बल्कि India Today जिसके लिए वो ग्राउंड पर रिपोर्टिंग कर रहे थे, वहां भी वो नेशनल टेलीविजन पर ये झूठ बोलते नजर आए, जिसके बाद Rajdeep सरदेसाई पर कार्रवाई की गई। India Today ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया। लेकिन उसके बाद अब खबर यह है कि एक बार फिर से Rajdeep सरदेसाई India Today में वापसी कर रहे हैं, जिसको लेकर अब लोग अरुण पुरी जो कि India Today के फाउंडर हैं, एडिटर इन चीफ हैं, उन पर सवाल उठा रहे हैं कि आखिर ऐसे फर्जी, ऐसे झूठे पत्रकार की India Today में जरूरत क्या है। आखिर क्यों अरुण पुरी एक बार फिर से Rajdeep सरदेसाई को वो जगह दे रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने झूठ फैलाने का काम किया है, न सिर्फ एक मौके पर बल्कि बार-बार उनकी तरफ से झूठे ट्वीट किए गए हैं। कई मौके ऐसे आए हैं, कई महत्वपूर्ण मुद्दे ऐसे रहे हैं जिनको लेकर उन्होंने सिर्फ और सिर्फ झूठ फैलाने का काम किया है, लोगों को भड़काते वो नजर आए हैं। और यही वजह है कि अब लोग एक बार फिर से Rajdeep सरदेसाई को बाइकआउट करने की पूरी तरीके से मांग कर रहे हैं और अरुण पुरी जो कि India Today के एडिटर इन चीफ हैं, उन पर निशाना साधा जा रहा है।
क्योंकि जिस तरीके से Rajdeep सरदेसाई ने ये झूठ बोले हैं Twitter के माध्यम से, ये झूठे ट्वीट किए हैं, तो जाहिर तौर पर अगर Rajdeep सरदेसाई के Twitter हैंडल पर गौर किया जाए तो मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। ऐसे में उनके अगर एक भी ट्वीट ऐसा जाता है तो उसका कितना बड़ा इम्पैक्ट लोगों पर पड़ेगा, ये ख्याल इन वरिष्ठ पत्रकार को नहीं है। जिस तरीके से ये झूठे ट्वीट करते हैं और ना सिर्फ Delhi हिंसा बल्कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस से लेकर और तमाम देश के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की मौत को लेकर भी इन्होंने झूठे ट्वीट किए हैं और अपने ट्वीट को ये कुछ ही देर के बाद डिलीट भी कर देते हैं, लेकिन एक भी माफी उनकी तरफ से नहीं आती है। तो साफ तौर पर तस्वीर बिल्कुल साफ नजर आती है कि किस तरीके से ये कुछ ऐसे पत्रकार हैं देश में जो एक प्रोपेगेंडे के तहत काम करते हैं और तमाम लोग एक ही कड़ी में ट्वीट करते हैं, एक ही जैसे झूठे ट्वीट इनकी तरफ से किए जाते हैं और उसका नतीजा यह होता है कि जब आ, लोग भड़क जाते हैं तो पूरी तरीके से हिंसा भड़कती है। ट्रैक्टर रैली जिस तरीके से निकली और इनकी तरफ से झूठे ट्वीट किए गए, नतीजा ये रहा कि दरअसल आईटीओ से लेकर Delhi के लाल किला तक इस तरीके से इतने बड़े पैमाने पर Delhi में हिंसा देखने को मिली। लेकिन आपको बता दें, Delhi हिंसा को लेकर किए गए इस झूठे और भड़काऊ ट्वीट के बाद Rajdeep सरदेसाई पर India Today ने एक्शन लिया था, उन्हें बाहर का रास्ता जरूर दिखाया था, जिसके बाद खबरें ये भी थी कि उन्होंने India Today से इस्तीफा दे दिया है। लेकिन वहीं लोगों में जो नाराजगी थी उसकी वजह से उन पे ना सिर्फ उत्तर प्रदेश बल्कि मध्य प्रदेश से लेकर हरियाणा तक एफआईआर भी दर्ज हुई। ना सिर्फ Rajdeep बल्कि कई ऐसे लोग थे जिन्होंने Delhi हिंसा को लेकर झूठे ट्वीट किए, Delhi पुलिस पर आरोप मढ़े, तो ऐसे में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई। लेकिन फिलहाल उन्हें सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली, उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगाई गई। लेकिन जिस तरीके से ये तमाम लोग एक प्रोपेगेंडे के तहत काम करते हैं, देश विरोधी ताकतों को ये लोग हमेशा से बढ़ावा देते नजर आए हैं और देश के खिलाफ षड्यंत्र रचने का काम इन्हीं तमाम पत्रकारों की ओर से किया गया है। उसमें Rajdeep सरदेसाई हैं, रवीश कुमार हैं, बरखा दत्त हैं, तमाम ऐसे पत्रकार हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपने एक प्रोपेगेंडा लेकर चलते हैं और मकसद सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार को बदनाम करना है। यही वजह है कि इनकी तरफ से ये झूठे ट्वीट होते हैं, जिसके बाद ये ट्वीट को डिलीट कर देते हैं, लेकिन उसके बाद इन लोगों की तरफ से माफी भी नहीं आती है। तो Rajdeep सरदेसाई पत्रकारिता जगत में एक बड़ा नाम है, वरिष्ठ पत्रकार हैं, लोगों को, स्टूडेंट्स को पत्रकारिता के सिद्धांत पढ़ाते नजर आते हैं और बताते हैं कि आखिर पत्रकारिता किस तरीके से करनी चाहिए। लेकिन इनकी अगर Twitter प्रोफाइल पर गौर किया जाए तो किस तरीके से इन्होंने देश के खिलाफ झूठ फैलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, इसकी बानगी उनके Twitter हैंडल पर ही देखने को मिल जाएगी। उनके ना सिर्फ एक या दो ट्वीट ऐसे हैं, बल्कि उनके ट्वीट्स की एक पूरी कह सकते हैं लिस्ट ऐसी है जिसमें उन्होंने सिर्फ और सिर्फ झूठ ही बोला है। और यही वजह है कि लोग अब पूरी तरीके से उन्हें बायकॉट करने की मांग कर रहे हैं। वो नहीं चाहते हैं कि एक बार फिर से Rajdeep Sardesai India Today में वापसी करें। इस यही वजह है कि लोग लगातार अब अरुण पुरी पर सवाल उठा रहे हैं कि आखिर ऐसे फर्जी और ऐसे झूठे पत्रकार की जरूरत क्या है, क्यों India Today एक बार फिर से उन्हें जगह दे रहा है, आखिर क्यों, क्या मकसद है, ये भी लगातार लोग अब सवाल उठा रहे हैं कि आखिर India Today की मंशा क्या है, इसको लेकर भी सवाल उनसे पूछे जा रहे हैं। आपको बता दें, अक्टूबर महीने में 2020 में India Today ने अपने सभी एम्प्लॉयज के लिए सोशल मीडिया पर क्या लिखना है, क्या शेयर करना है और क्या नहीं, इसको लेकर एक अंतरिम सोशल मीडिया एडवाइजरी जारी की थी। उस एडवाइजरी में यह साफ तौर पर India Today की तरफ से कहा गया था, कुछ नियम हैं जिनके उल्लंघन पर आप पर अनुशासनात्मक कार्रवाई हो सकती है और आपकी नौकरी भी जा सकती है। ये जो आ, तमाम नियम थे, ये एडवाइजरी जारी की गई थी India Today की तरफ से। लेकिन अब जिस तरीके से Rajdeep Sardesai ने इन तमाम नियम उल्लंघन किए हैं, इनकी धज्जियां उड़ाई हैं, उसको लेकर अब सवाल यही है कि जब एक बार India Today ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया है, जब Rajdeep Sardesai ने इतना बड़ा गुनाह कर दिया है, जिस तरीके से Delhi हिंसा किसान आंदोलन की आड़ में वो अपना फायदा खोजने की कोशिश कर रहे थे Twitter के माध्यम से, तो आखिर वापसी की जरूरत क्या है, यही सवाल लगातार बना हुआ है। ना सिर्फ इस कड़ी में Rajdeep Sardesai हैं, जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि कई ऐसे पत्रकार हैं जिन्होंने Rajdeep Sardesai का इस झूठ में साथ दिया था, उनके इस ट्वीट पर रिट्वीट किए गए थे, उसमें कई पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसको लेकर ट्वीट किए थे और Rajdeep Sardesai का बचाव करते भी नजर आए थे। उसमें Congress पार्टी के नेता शशि थरूर भी थे, जिनके खिलाफ नोएडा से लेकर मध्य प्रदेश तक एफआईआर दर्ज हो चुकी थी। तो ये दोनों लोग जिन्हें फिलहाल जिनकी गिरफ्तारी पर तो रोक लग गई है, लेकिन मुश्किलें कम नहीं हुई है, क्योंकि जिस तरीके का गुनाह ये बार-बार करते हैं और उसको लेकर इनकी माफी भी सामने नहीं आती है, तो सवाल उन पर उठना लाजमी है। और यही वजह है कि किसान आंदोलन की आड़ में हर कोई, फिर चाहे वो किसान संगठन का नेता हो या देश में बैठी देश विरोधी ताकतें हो या फिर तमाम ये पत्रकार हो जो अपना एक एजेंडा लेकर आगे चल रहे हैं और साथ ही खालिस्तानी लोगों के साथ मिलकर जो लोग ये षड्यंत्र रच रहे हैं देश के खिलाफ, देश के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर छवि करने खराब करने को लेकर, उनको लगातार Delhi पुलिस से लेकर केंद्र सरकार तक एक्शन में है और नजरें हर किसी पर गड़ी हुई है। यही वजह है कि तमाम चीजें का आकलन करने के बाद Twitter को भी इस बारे में निर्देश जारी किया गया था और ये साफ तौर पर केंद्र सरकार की तरफ से कहा गया था, ऐसे झूठे ट्वीट किसान आंदोलन को लेकर किए जाएंगे तो उन्हें डिलीट करना Twitter का काम है। ऐसे में उन तमाम पोस्ट को, उन तमाम ट्वीट को डिलीट किया जाए, जिसको लेकर हालांकि Twitter ने कोई कार्रवाई नहीं की और यही वजह है कि Twitter और भारत सरकार के बीच एक तनाव का माहौल कई दिनों से बना हुआ है। जिस तरीके से Twitter कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है उस पर भी लगातार सवाल उठ रहे हैं और Twitter के माध्यम से ही ये Rajdeep Sardesai जैसे लोग, रवीश कुमार जैसे लोग, ये तमाम लोग अपना फायदा उठा रहे हैं। Twitter के माध्यम से ही लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और ऐसे झूठे ट्वीट करके इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार पर निशाना साधना है, उसे किस तरीके से कमजोर किया जाए, Modi सरकार को किस तरीके से कमजोर किया जाए, इनका मकसद यही है और इसी कड़ी में ये लोग लगातार काम कर रहे हैं। लेकिन फिलहाल Rajdeep Sardesai की India Today में वापसी, इस पर लगातार लोग सवाल उठा रहे हैं। सवाल India Today के फाउंडर और editor in chief Arun Puri से लगातार लोग पूछ रहे हैं कि आखिर Rajdeep Sardesai जैसे झूठे पत्रकार की India Today में आखिर जरूरत क्यों है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।